Good morning to all students. Today I am going to explain class 12th biology. Today start our next unit 8 biology in human welfare. ठीक है, सो हम नेक्स्ट यूनिट में यूनिट 8 के अंतर्गत बायोलॉजी इन ह्यूमन वेलफेयर में तीन चैप्टर पढ़ेंगे। ठीक है, human health and disease, chapter 9 होगा हमारा strategies for enhancement in food productions, और चैप्टर 10 होगा हमारा माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर। ठीक है, सो फर्स्ट, फर्स्ट लाल हम देखेंगे chapter 8 human health and disease. ठीक है, तो बेसिकली ये बात करें हम इस चैप्टर की तो इसमें आपका तीन टर्म्स हैं। एक है आपका ह्यूमंस, उसका हेल्थ और उसके अपोजिट उसमें होने वाले डिजीज़। ठीक है, हेल्थ की बात करें इसमें बेसिकली तो health, how can stay healthy, हम हमेशा हेल्दी कैसे रह सकते हैं, इनके लिए आपका डिफरेंट जो साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या दिया है, आपका हाइपोथेसिस दिया है। ठीक है, क्या दिया है, हाइपोथेसिस दिया है कि लॉन्ग टाइम तक हम हेल्दी कैसे रह सकते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट लाल इसमें मतलब गुड ह्यूमर्स के लिए एक ग्रीक लाइक हिपोक्रेटस जो थे साइंटिस्ट, उन्होंने अपना हाइपोथेसिस दिया। ठीक है, उन्होंने क्या हाइपोथेसिस दिया इसमें कि जो भी आपका डिजीज़ है वह किससे होता है, बॉडी के जो आपके लिक्विड्स हैं, जिसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, जो बॉडी इंटरनल फ्लूइड्स। ठीक है, क्या है, बॉडी इंटरनल फ्लूइड्स के बेस पर ही जो होते हैं, जो डिजीज़ होते हैं ह्यूमन में या फिर जो फीवर होता है वह होता है। ऐसा किसने बोला, हिपोक्रेटस ने। ठीक है, <coughs> साइंटिस्ट थे हिपोक्रेटस, उन्होंने ब्लैक बाइल की बात की। ठीक है, कि बॉडी में आपका ब्लड जो हमारा कनेक्टिव टिश्यू हो गया इंटरनल फ्लूइड के रूप में, येलो बाइल्स होता है जो कि हमारे लीवर से सिक्रेट होता है। ठीक है, ब्लैक बाइल्स हो गया जो कि आरबीसीएस के डिस्ट्रॉय से हमारे स्प्लीन में प्रोड्यूस होता है। ठीक है, जिसको हम लोग क्लॉट बोल सकते हैं। ठीक है, एक हमारा फ्लेम होता है जो भी हमारा सिक्रेशन होता है लंग्स से, ये क्या है, फोर ह्यूमंस, फोर ह्यूमर्स है। ठीक है, तो जो हिपोक्रेटस का थ्योरी था उन्होंने आपका गुड ह्यूमर्स यानी फ्लूइड से रिलेटेड जो है हमारा गुड हेल्थ यानी हमारे अच्छे स्वास्थ्य को किससे रिलेट किया, मतलब हमारे जो चारों जो लिक्विड हैं बॉडी के अंदर वो अगर सही रहेंगे, blood, yellow bile, black bile, phlegm, तो ही हमारा जो हेल्थ है वह अच्छा रहेगा। ठीक है, ये जो हमारे हिपोक्रेटस थे उन्होंने अर्ली यह थ्योरी दिया। ठीक है, उसके बाद मेडिकल साइंस में उसको आर्ग्यू करने के लिए कौन आए? विलियम हार्वे, ठीक। विलियम हार्वे जो थे, उन्होंने बताया कि टेम्परेचर यानी टेम्परेचर को मापने के लिए किसका इस्तेमाल किया उन्होंने? टेम्परेचर की आपका थर्मामीटर, ठीक है। फर्स्ट डिस्कवर किया आपका ब्लड सर्कुलेशन मेथड को, और उन्होंने बताया कि मतलब एक्सपेरिमेंटल एक मेथड यूज किया जिसमें टेम्परेचर की वैल्यू को क्या किया उन्होंने ऑब्जर्व किया, ठीक है। टेम्परेचर की वैल्यू को क्या किया उन्होंने ऑब्जर्व किया <coughs> और यह प्रूफ किया कि जो भी आपका बॉडी का टेम्परेचर होता है ऑर्गेनिजम्स का, वह आपका ब्लैक बाइल से फीवर जो होता है वह नहीं होता है, ठीक है। और उन्होंने यह एक्सपेरिमेंट करके प्रूफ किया कि कि बॉडी का टेम्परेचर जो होता है आपका ब्लैक बाइल से रिलेटेड नहीं रहता है, ठीक है। वो जो होता है ऑर्गेनिजम्स का अलग अलग ऑर्गेनिजम्स में जो होता है टेम्परेचर एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक के बेस पर ही अलग अलग होता है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे भी देख सकते हैं the condition of being sound in body mind और spirit specially freedom from physical disease of pain, ठीक है। मतलब <clears throat> जब ऑर्गेनिजम्स का फिजिकल, मेंटल, सोशल तीनों जब कंडीशन जो रहेगा, स्टेट रहेगा, वेल बीइंग रहेगा, तभी जो होता है जो भी आपका ह्यूमन है वह क्या रहेगा आपका स्वस्थ रहेगा या फिर हेल्दी रहेगा, ठीक है। आपका हेल्थ पर जो है आपका डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग एक डेफिनेशन है, ठीक है, जिनको उन्होंने दिया था कि a state of complete physical, mental and social wellbeing considered to healthy, ठीक है। मतलब जो डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग हेल्थ की डेफिनेशन था कि जो भी ह्यूमंस है उनका complete physical health, complete medical mental health, complete social health, जो वेल बीइंग रहेगा, अच्छा रहेगा, तभी जो होता है वह क्या रहेगा, हेल्दी रहेगा, ठीक है। मतलब फिजिकली फिट यानी उनको फिजिकली रूप से कोई भी सर्दी, बुखार, खांसी, ये सारे जो फिजिकल जो भी आपका डिसऑर्डर होते हैं वो क्या नहीं रहेंगे, तभी वह फिजिकल फिट होगा। मेंटल वेल बींग्स का मतलब उनको, उनके जो मेंटली आपका एनेक्सिटी हो गया, डिप्रेशंस हो गया, ये सबसे क्या होना है आपका मुक्त होना है, तभी क्या होगा वह मेंटल फिट, ठीक। सोशली वेल बींग्स मतलब कंफर्टेबल, कोई भी स्पीसीज से कोई भी ह्यूमन जो है आपका किसी भी नेचर में जाकर एडॉप्ट होना, उस नेचर के अकॉर्डिंग अपने आप को सर्वाइव करना, यह क्या होता है आपका सोशली वेल बींग्स, ठीक है। उस सोशल में, उस, उस सोशल इन्वायरमेंट में जाकर अपने आप को एडॉप्ट करना, ठीक है। ये तीनों चीज़ फिजिकल, मेंटल एंड सोशल तीनों जब स्टेट रहेगा तभी कोई भी आपका ह्यूमंस जो रहेगा वह क्या रहेगा, हेल्दी। ये क्या था definition of according to W H A, ठीक।
So ancient day considered as a state of body mind and balance humours ठीक है। जो पुराने साइंटिस्ट थे उन्होंने भी यही कहा कि हमारा जो ह्यूमरस है, ठीक है, ह्यूमरस के अंतर्गत फोर जो लिक्विड्स आते हैं, ठीक है, बॉडी के फ्लूइड जो आते हैं, वह क्या होना चाहिए, बैलेंस्ड होना चाहिए, ठीक है। उसी के बेस पर हमारा हेल्थ का जो पूरा बैलेंस है वह टिका हुआ है, ठीक है। It was believe person black bile belongs to the hot personality and would have fever. और जो हिपोक्रेटस था उनका भी जो थ्योरी था वो भी आपका ब्लैक बाइल यानी जो हमारे लंग्स से सिक्रेट होता है, ठीक है, बाइल जिसको हम लोग बाइल जूस बोलते हैं, ठीक है, उन उनकी उन्हीं के बेस पर क्या फीवर होता है, ऐसा मानना था हिपोक्रेटस का, जिसको उसके जो थ्योरी था उसको डिस्प्रूव किया हमारे विलियम हार्वे ने, जिन्होंने फर्स्ट जो आपका ब्लड सर्कुलेशन मेथड के थ्रू जो है आपका टेम्परेचर में आपका बॉडी का टेम्परेचर माप कर जो है आपका यह ऑब्जर्व किया, टेम्परेचर को मेजर करके ऑब्जर्व किया कि ब्लैक बाइल के बेस पर टेम्परेचर जो होता है ह्यूमन का आपका इंक्रीज नहीं होता है, ठीक है। उन्होंने टेम्परेचर पर एक्सपेरिमेंटल एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्व करके यह प्रूफ किया, ठीक है। फोर ह्यूमर्स हैं इसमें, black bile, yellow bile, phlegm और ब्लड, ठीक है। Later discovery blood circulation William Harvey, ठीक, विलियम हार्वे ने अपना थ्योरी दिया, ठीक है, ब्लड सर्कुलेशन के लिए, और यह डेमोन्स्ट्रेट किया कि normal body temperature is a person with black bile discovered good humours hypothesis, ठीक है। और उन्होंने यह डेमोन्स्ट्रेट करके नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर, कोई भी पर्सन का जो नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है, ठीक है, वह जो होता है वह ब्लैक बाइल के अकॉर्डिंग नहीं होता है। इनको उन्होंने क्या किया आपका डिस्प्रूव किया, ठीक है। गुड ह्यूमर्स के लिए जो हाइपोथेसिस था उसको क्या किया उन्होंने डिस्प्रूव किया, ठीक है। और उन्होंने थर्मामीटर के थ्रू बॉडी का टेम्परेचर माप कर यह बताया, ठीक है। तो ये दो साइंटिस्ट थे, ठीक है, जो दो साइंटिस्ट के अलग-अलग अपना उसने थ्योरी दिया, ठीक है। एक आपका हिपोक्रेटस थे, ठीक है, उसके बाद उसके अंतर्गत आए हमारे विलियम हार्वे, ठीक है, जिन्होंने एक्सपेरिमेंटल मेथड के थ्रू डेमोन्स्ट्रेट किया कि नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर जो होता है वह कोई भी पर्सन का ब्लैक बाइल के यूजिंग से नहीं होता है आपका, जो भी अब थर्मामीटर के, के थ्रू उन्होंने आपके यहाँ आपका टेम्परेचर को मेज़र किया, ठीक है। उसके बाद आगे देखते हैं, it was a state later mind influence by neural system, endocrine system, immune system, together they affected health, ठीक है। मतलब जो भी आपका ऑर्गेनिजम्स है उसका जो बॉडी है, माइंड है, ठीक है, सारा जो इंडोक्राइन सिस्टम है, इम्यून सिस्टम है, वह क्या करता है, ये सभी जो होते हैं हमारे हेल्थ को क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं, ठीक है। एक साथ जो है आपका हमारे हेल्थ को इफेक्ट करते हैं, चाहे वह माइंड इन्फ्लुएंस हो, न्यूरल सिस्टम हो, इंडोक्राइन सिस्टम हो या फिर इम्यून सिस्टम हो, टुगेदर दे अफेक्ट हेल्थ, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं इसमें एक टर्म्स है हमारा डिजीज़, ठीक। अभी हम देखें हेल्थ, ठीक है, कि हेल्थ क्या होता है, ठीक है। एक आपका स्टेट हेल्थ के लिए, ठीक है, बॉडी को बैलेंस करने के लिए, बॉडी माइंड को बैलेंस करने के लिए, लॉन्ग टाइम तक हेल्दी रहने के लिए क्या क्या हमें हाइपोथेसिस जो है हमें साइंटिस्ट के द्वारा दिया गया, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या क्या डिजीज़ हैं, डिजीज़ का मतलब ही होता है डिस, डिस मतलब होता है आपका डिस्कम्फर्टिंग, ठीक, या फिर नॉट वेरी कंफर्टेबल, ठीक है। जब हमारा बॉडी जो है आपका डिस्कम्फर्ट लगेगा या फिर कंफर्टेबल बिल्कुल भी नहीं लगेगा फिजिकली, मेंटली, तो या फिर सोशली, तो क्या कहलाता है, डिजीज़। क्या कहलाते हैं, डिजीज़, ठीक है। मतलब फिजिकली अनफिट, मेंटली अनकंफर्टेबल, ठीक, socially uncomfortable, that is a disease, ठीक। इसके अंतर्गत डिजीज़ के अंतर्गत बहुत सारे फैक्टर्स आते हैं, ठीक है, जैसे फिजिकल, फिजिकली आपका अनफिट होना, ठीक है, यह भी क्या करता है आपका डिजीज़, ठीक है। फैक्टर्स देखेंगे यहाँ पे, ठीक है, फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग हेल्थ, ठीक है, मतलब कौन-कौन से जो फैक्टर हैं जो हमारे हेल्थ को प्रभावित करते हैं, इफेक्ट करते हैं या फिर इन्फ्लुएंसिंग करते हैं, ठीक। So basically genetic disorder, first क्या है genetic disorder, deficiencies, a child born with deficiencies defect child inheritance, ठीक है। मतलब यह जो डिफिशियंसीज होती है वह क्या जेनेटिकली होता है, नाम से पता चल रहा है कि जो भी आपका पेरेंट्स है उससे क्या उसके ऑफ स्प्रिंग में या फिर उसके जो भी आपका बॉर्न बेबी होगा उनमें भी क्या होता है, यह जीन के थ्रू क्या होता है, one generation to another generation transfer होता है, ठीक है। जैसे डायबिटीज़ हो गया, यह भी क्या होता है आपका जेनेटिकली अपने पेरेंट्स से हमें मिलता है, ठीक है। सो जेनेटिक डिसऑर्डर के अंतर्गत जीन बेसिक रोल प्ले करता है इसमें, ठीक है। बात करें इन्फेक्शंस की, सो इन्फेक्शंस के अंतर्गत हमारा एक्सटर्नल इन्वायरमेंट जो है आपका बेसिक इसमें आपका रोल रहता है, ठीक है। किसी को कफ, कोल्ड या फिर जो भी वायरल या फिर बैक्टीरियल जो भी इन्फेक्शंस होते हैं, ठीक है, वो एक्सटर्नल इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग किस प्रकार से हमारा बॉडी उसमें अडॉप्ट करता है, उसके बेस पर क्या होता है, उसमें इन्फेक्शंस जो होते हैं हमारे हेल्थ को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करते हैं, ठीक है। जेनेटिक डिसऑर्डर तो है ही, उसके अंतर्गत बहुत सारे डिसऑर्डर्स आते हैं, ठीक है। अब एक है हमारा तीसरा लाइफ स्टाइल, ठीक है। हमारा लाइफ स्टाइल कैसा है, हमारा habit, habitat, food habit, daily का रूटीन्स जो रहते हैं, ठीक है, उठना, खाना, घूमने जाना, मतलब जितना भी हमारे लाइफ स्टाइल के अंतर्गत एक्टिविटीज़ आते हैं, ठीक है, वो क्या कहलाते हैं सारा <coughs> मतलब उसमें जब इम्बैलेंस होगा, उसमें जब रूटीन जो रहेगा सही नहीं होगा, तभी जो होता है हमारा हेल्थ जो है लाइफ स्टाइल के अकॉर्डिंग ख़राब होता है। जैसे कि फूड हो गया, वाटर हो गया, रेस्ट हो गया, एक्सरसाइज हो गया, हैबिट्स हो गया, ठीक है। हम प्रॉपर न्यूट्रिशनल फूड ले रहे हैं कि नहीं, आपका वाटर जो है जो हम ले रहे हैं वह प्योर है कि नहीं, रेस्ट मतलब प्रॉपर रेस्ट हम ले रहे हैं कि नहीं, हम प्रॉपर एक्सरसाइज कर रहे हैं कि नहीं, हमारे हैबिट्स जो हैं, ये सारे चीज़ जो हैं हमारे लाइफ स्टाइल के अंतर्गत आते हैं। और यही लाइफ स्टाइल जो होता है अगर इम्बैलेंस होगा तो हमारे हेल्थ को क्या होगा, उसका प्रभाव पड़ेगा, इन्फ्लुएंसिंग या फिर इफेक्ट जो होगा हमारे हेल्थ को पड़ेगा। तो ये आपका तीन फैक्टर्स हो गए, ठीक है, हमारे हेल्थ से related genetic disorder, infection and life style, ठीक है। Health is generally means free from illness, disease, injuries और pain, lack of physical fitness, ठीक है। मतलब हेल्थ का अगर सामान्य मीनिंग देखें, जनरली अगर इसका मीनिंग देखें तो कोई भी इलनेस या फिर कोई भी डिसऑर्डर से फ्री होना, ठीक है, कोई भी इलनेस डिसऑर्डर से क्या होना, फ्री होना, कोई भी आपका इंजरीज या पेन से फ्री होना, ठीक है। फिजिकल फिटनेस मतलब बॉडी जो है पूरी तरह से क्या होना चाहिए, फिट होना चाहिए, तभी जो होता है कोई भी आपका जो ह्यूमंस है वह हेल्दी बोल सकते हैं उसको, ठीक है। मतलब फिजिकली, मेंटली, सोशल, सोशली वह क्या होना चाहिए, फिट होना चाहिए, सभी हम उसको क्या बोल सकते हैं, हेल्दी पर्सन बोल सकते हैं, ठीक है। और जो है वहाँ उनका जो फूड हैबिट है वह भी क्या होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, ठीक है। डेली रूटीन में एक्सरसाइज करना चाहिए और फिजिकली हमारे बॉडी का जो भी जितना भी ऑर्गन्स हैं उसको फिजिकली क्या रखना चाहिए, फिट रखना चाहिए, ठीक है। हाइजीन एक वर्ड आता है हाइजीन, जो कि हाइजीन का मतलब होता है आपका हमारे बॉडी के अंदर, हमारे बॉडी के अंदर क्या करना, क्लीनिंग करना, ठीक है। चाहे वह एयर, वाटर, फूड, ये सभी चीज़ में क्या करना, बेसिक आपका ध्यान देना, ठीक है। मतलब हमारे बॉडी को क्लींसिंग करना। और क्लीनिंग मतलब होता है एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में जो भी आपका फैक्टर्स है उन, उनको क्लीन करना, ठीक है। तो यह बेसिक आपके हेल्थ को अच्छा रखने के लिए बेसिक आपका क्या है, या प्रिकॉशंस हैं, ठीक है। Health can be defined as state of complete physical, mental and social wellbeing, ठीक है। हेल्थ, हेल्थ को डिफाइन करें तो basically physical, complete physical, complete mental और कंप्लीट सोशल वेलबींग होगा, तभी हम उसको क्या बोल सकते हैं, हेल्दी, ठीक है। Healthy person, healthy people are efficient at work which increase productivity and bring economic prosperity, ठीक है। हेल्दी जो पीपुल होता है वह क्या करता है, अपने प्रोडक्टिविटी को क्या करता है, वह बढ़ाता है, ठीक है। जब वह फिजिकल फिजिकली मेंटली या सोशली आपका फिट रहेगा तभी जो जो भी उसका वर्क है, ठीक है, या फिर जो भी उसका डेली रूटीन में जो भी आपका टाइम पीरियड रहेगा उस टाइम पर हर वर्क को क्या करेगा, वह कंप्लीट करेगा और अपने इकोनॉमिकली वह क्या करेगा, आपका ग्रो करेगा, ठीक है। हेल्थ की बात करें तो health increase longevity of peoples. Health ही जो है, अब जितने भी आपका ह्यूमंस हैं उनके जो लाइफ स्पेन है, ठीक है, डेली रूटीन, लाइफ स्पेन और उसका लाइफ स्टाइल, ये सारी चीज़ को क्या करता है, वेलबींग्स करता है। और उसका जो आपका जो लॉन्गिटिविटी है उसको भी क्या करता है, इंक्रीज करता है, इम्प्रूव करता है, ठीक है। Reduce infant and maternal mortality, और जितने भी आपका बेबीज़ जो होते हैं वह आपका मैटरनल या फिर फिटस में ही जो है एक्सपायर्ड हो जाते हैं, वो सारे जो भी केसेस आते हैं, अगर गुड हेल्थ है या फिर अच्छा स्वास्थ्य रहेगा तो वह भी क्या होगा, रिड्यूस होगा, ठीक है। मैटरनल हेल्थ है, रिड्यूस इन्फेंट, ये सब क्या है, ये सारा जो होता है आपका जब हेल्थ अच्छा रहेगा तभी वेलबींग्स आएगा, ठीक है। मतलब जो दीर्घायु है ह्यूमंस का, जो लॉन्ग जो लाइफ पीरियड या फिर लॉन्ग जो लाइफ स्पेन है वह हेल्थ के बेस पर ही टिका हुआ है, ठीक है। बात करें फैक्टर्स की, to factors to achieve good health, ठीक है। फ्रूट एंड वेजिटेबल्स, मतलब कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो कि गुड हेल्थ को हम इस इसके थ्रू क्या कर सकते हैं, अचीव कर सकते हैं। तो इसके अंतर्गत दिया गया है डायग्राम यहाँ पे फ्रूट एंड वेजिटेबल्स, जितना ज़्यादा हो सके हम क्या कर, क्या को आपका अपने डाइट में लाएं, फ्रूट और वेजिटेबल्स जो होते हैं उसको, ठीक है। उसके बाद दिया गया है इसमें ब्रेड, राइस, पोटैटोज और पेस्ट, ये भी क्या है, गुड हेल्थ के लिए क्या है आपका फैक्टर्स हैं, ठीक है। मीट में आपका आपका फिश, एग एंड बीन्स, ये सारी चीज़ को ऐड करना चाहिए। फूड एंड ड्रिंक्स में आपका हाई फैट एंड शुगर, ये सारी चीज़ को ऐड करना चाहिए, ठीक है। मिल्क एंड डेयरी फूड, और जितना हो सके प्रोटीनस यानी मिल्क और डेयरी जितने भी फूड्स हैं उनको क्या करना चाहिए, प्रिस्क्राइब करना चाहिए आपके अच्छे डाइट के लिए, ठीक है। और डेली क्या करना चाहिए, सेकंड की बात करें तो डेली एक्सरसाइजेस, ठीक है, योगा, प्राणायाम्स, ठीक है, योगा प्राणायाम्स जितने भी एक्सरसाइज हैं, रनिंग करना, स्विमिंग करना, ठीक है, ड्राइविंग करना, ये सारे क्या हैं आपका एक्सरसाइजेस हैं। तो डेली रूटीन में क्या क्या ऐड करना चाहिए, ये सारे एक्सरसाइज को क्या करना चाहिए, ऐड करना चाहिए, ठीक है। और प्रॉपर वे में डेली यह रूटीन में क्या बनाना चाहिए कि जो आपका भी आपका एक्सरसाइज है वह कंटिन्यू रहे और हमारा जो फिजिकल बॉडी है, मेंटल और जो भी स्ट्रेसेस है वह कंटिन्यू रिमूव होता रहे, ठीक है। क्लीनिंग, ठीक है, प्रॉपर हैंड वॉश करना, ठीक है, प्रॉपर हैंड वॉश करना, रोज़ आपका नहाना, ठीक है, मतलब जितने भी हमारे बॉडी का हाइजीन के अंतर्गत जितनी भी हमारा बॉडी का क्लींसिंग है, ये सारा प्रोसेस करना चाहिए एक अच्छे हेल्थ के लिए, ठीक है। हमारे बॉडी को पूरा क्लियर या साफ रखना चाहिए, ठीक है, साफ सुथरा रखना चाहिए, किसी भी प्रकार का उसमें इन्फेक्शंस होने नहीं देना चाहिए, ठीक है। <coughs> प्रॉपर वे में मेडिटेशन करना चाहिए, मेंटल हेल्थ के लिए वेरी वेरी एसेंशियल मेडिटेशन, ठीक है, जिससे हमारा बॉडी माइंड क्या रहता है, सॉल्व रहता है, ठीक है। उसमें सारी जो एनग्जाइटीज़ हैं, ठीक है, फैटीग हैं, वो क्या हो जाते हैं, बॉडी से रिमूव हो जाते हैं और हमारा जो मेंटल पावर है वो क्या रहता है, हमेशा इम्प्रूव होते रहता है, ठीक है। तो ये थे हमारे फैक्टर्स जिससे हम गुड हेल्थ को अचीव कर सकते हैं, ठीक है, एक अच्छे डाइट से, डेली रूटीन में एक्सरसाइज से, ठीक है, डेली रूटीन में हम बॉडी हाइजीन या फिर बॉडी क्लींसिंग से, ठीक है, खुद के बॉडी को क्लीन करने के लिए इंटरनली एक्सटर्नली, ठीक है, और डेली मेडिटेशन के लिए, ठीक है, ये सारे फैक्टर्स हैं, ठीक है, एक अच्छे हेल्थ को बनाने के लिए सारे फैक्टर्स जो है बहुत बहुत एसेंशियल हैं, ठीक है। तो थैंक यू स्टूडेंट, आज हम लोग देखें आपका हेल्थ और डिजीज़ के बारे में, ठीक है। तो आगे जो भी डिजीज़ हैं उनको हम नेक्स्ट क्लास में स्टडी करेंगे। Thank you.